जय हिन्दोस्तो तारीक छे 5 सप्टेंबर 2020 आज आपटे डिसकस करेशू इंडियान एक्सप्रेस ना बे आर्टीकल अने दह हिंदुनो एक आर्टीकल विश्यू आउप्रांथ अमुग अगतियना परिक्सामा पुछायला प्रस्टानू पन डिसकसन करेशू स्टार्ट करिया फर्स्ट आर्टीकल थी जेचे इंगलिस मेडियम विश्यू आपटेक्स नहीं चट्चा करिया यहनी पेलाउँ एक मुवी रिकमेंड करवा मांगीशू आज आपटो रिलेवंट छे एजूकेशन इन इंडिया गई काले आपटो टोपिक डिसकस करेशू तो राइट टू एजुगेशन उपर एक फिल्म बनी छे जेनी ओल्मोस्ट रियालिटी जे छे आप फिल्म द्वारा बता हमा आवी छे तो आतो मैं फिल्मे को जो तमने ख्याल आवी जासे वदी आगट साउती बहला कंटेक्स्ट सू छे इंगलिस मीडियम तो रिसेंटली सुप्रिम कोड द्वारा आंधर प्रदेस हाइकोड जेछे त्य êtesना जेज्मेंटने रिवर्स करी लिवावमा आवी श्क्रायक ड०ावन करी लिवामा आवियुछे इल्ले की इंकार करी द्वेवमा आवियो चे आंतर प्रदेस हाइकोड नो उसु जज्मेंट आतू तो आं जज्मेंट डिलिवर गरों मा विती अंद्र प्रदेश ने हाई कोट द्वारा हैनी गवर्मेंट पन जेशे आना समर्थन माती परन्तु आम मामलो आखो जारे सुप्रीम कोट मा पहुंचेशे तो सुप्रीम कोटे आवल्डिक ने स्ट्राइक डाउन करी दिदी छे तो रिसे तो बहुत भाँत जी पहला प्रफ्रस्णों नी डिसक्सन करिए तो जी पीस से और गोंड सिवा बन्ने एक दमा आप्रफ्रश्ना पुछायलो जे कि राइट्ट्ु एजुकेशन एक्ट कैया वर्समा आवियो तो आपकंण सवने ख्याल छे कि राइट्ट्ु एजुकेशन जेशे सिक्षण नो अधिकार वर्स बेजर नौमा आवे होतो ओके बिजो एक प्रस्णो ते लागू क्यारे पड़े होतो तो ए लागू पड़े होतो 1 एप्रिल 2010 ना रोज और त्रीजो प्रस्णों ही पूछायोतो के ते गुजरात मा क्यारे लागू पड़े हो तो Right to Education Act जेशे ते गुजरात मा वर्स बेजर बार मा लागू पड़े होतो 3 प्रस्णों था इया 2009 मा काईदो आवे छे 10 मा अमल मा आवे छे भारत मा अने 2012 मा गुजरात मा अमल मा आवे छे अवसे पहला एक ब्रीफ लईए के Right to Education नी जरूर क्याम पड़ी अल्रेडी आपना बंदाराण नी अंदर DPSP लिएक डाइरेक्टिव प्रिंसीपल अब स्टेट पॉलिसी जेछे पाग चार नी अंदर Article 15 मा Right to Education मेंचन करवा मा आवे छे तो परन्तु मितो तमने ख्याल चे राज्ये नितीना माग दरसक सिद्धान तो जेछे ते कोई पन राज्ये फोलो करे कि ना करे तेनों कोई अर्थ रहतो नथी काराण कि ते एक निर्पेक्ष वच्चनों अपपामा आवे छे कि जेने कोई राज्ये जेशे अमल करे तो वदुसारू रहसे बाकि ए अमल नथी करतू तो तेना माटे कोई जोगवाई नथी तो आर्थ ते Article 15 जेशे ए रिलेवंट नतो इसकाराण कि इंडियानों लिटरसी रेट 90 सुधीन वाद करी आपड़ी तो बहु लो अतो खुबज लो तो विश्वना अन्य देश्वना कमपे रिजन मा तो बारत सरकारे सुकरी शे तो आर्टिकल 15 जेशे डिपी एस्पी मा हतोज अल्लेडी मेंचान जे छोथी चवद वर्षना बाड़कों माटे फरज्यात मपत सिक्षण तेने लहिया छ्यासी मा बंधारणिया सुधाराद्वारा कई जग्या मूडबुद अधिकार मा अन्य सुप्रीम कोर्टे अर्थ कटन करता गिदू छे के आर्टिकल 21 नी अंतर गतज आर्टिकल 21 ए तरीक्या समाविश करों मा आवे हो तो यह जिवन जिवान नो अन सिक्षण नो अधिकार बनने एक jud आर्टिकल मा मेंचन करीरिया हमाँ आवे शे तो शिक्षन ना अधिकार माटे एक नव क्लॉस उमेरवा मावियो जेशे अनुचे 21 क्लॉस A तो आर्टिकल 21 क्लॉस A मा जेशे राइट टु एजुकेशन ने छ्यासी मा बंतरने सुधारा वर्स 2002 मा दाखल करवा मावियो आउपनान मुडबुत फरज मा आर्टिकल 51 क्लॉस A और इंटर क्लॉस K आरी ते एमा पण एंटर करवा मावियो जेती करीने जो कोईपन राष्टा जेशे त्यानुँ लिटरसी रेट सारो हो से तो ए देश जेशे त्यानुँ विकास जेशे ऑटोमेटिक थवा लागसे वाद करी आवे साउथी पेला राइट्टु एजुगेशन एक्ट बेजा नौमा सेक्शन 29 क्लॉस 2 क्लॉस F सुखेशे तो नुजमा एटले आतो कारांड के आज जेज्मेंट नी आपड़े वाद करी त्याना कार्णा सेक्शन चर्जा मावी गयो 29 क्लॉस 2 क्लॉस F मायो क्यों मावी छे कि बाड़क जेचे प्रात्मिक सिक्षन जारे लेतु होए त्यारे त्याने सिक्षन जेचे ए मदर टंग एटले गे मात्रू भाषा माच आपू पड़ से जेथी करी ने इजीली दरेक वस्तु जेचे ते ग्रास करी सके कैच करी सके बात करी आर्टिकल 29 नी तो आपड़ी जे भाषा ओचे देने सलरक्षन कंजव करवानी बात करवामाई छे मात्रू भाषा ने पण ही कंजव करवामा आवी छे आउपरांत अमुक जे यहां अगत्याना अनुच्छे द्रिलेवंट एता पासा साथे तेने में यहां एड़ॉन करी लिधा छे चर्चा करी आर्टिकल 120 जेनी अंदर क्याओं आयुछे के पाल्लामेंड नी अंदर संसद्धी अंदर कही भाषा नो प्योग करवा तो तमें ओच सेरेमनी जोई एसे अलग अलग विधान सबा राज्ये सबा लोक सबा नी अंदर तो त्या जेशे ज्यारे ओच सेरेमनी युजाई छे त्यारे तमें इमनी स्पीच जो जो हिंदी मा आसे इंगलिस मा आसे अथवा घणिवारे उबने छे के पोतानी मात्रु भासा माम पण ओथ लेता जोहा मड़े छे तो संसद मा जे पासाओनों प्योग थाए छे हिंदी और इंगलिस और मदर टंग कोई पणोई सके अंडर आर्टिकल वन ट्वेंटी परन्तु सदन्नु कारिया जेचे बे पासा मा थाए छे हिंदी अने इंगलिस आगडवदी आ पहला जेशे चाउद आती अत्यारे कूल हाल माँ छे 22 लेंगवेजिस हवे फाइदो सुथ हाई छे कोई पण बासा जेशे लेस्ट जेशे ओफिसल लेंगवेज नी लिस्ट त्याने अंदर स्थान मेडवे असवा एट स्थीडूल जेशे आठ बी अनू सुची तेमा कोई बासाने स्थान मड़ी जाए तो तेनों फाइदो सुचे गणा बदा फाइदा छे तेमानों एक फाइदों सौथी पहलातमने जणाईश के जेते बासा जेशे तेने आ एट शीडूल मा स्थान मड़ी जाए तो ए बासा माटे अलग थी एक ट्रांस्क्रिप्ट तैयार बासा जेशे तो ए जरूरी छे के बासा जेशे ए आनियंदर आवे आउप्रांत राज्ये सरकार केंद्र सरकार जेशे कार्यों करशे आप बासा ना स्ररक्षन माटे तो खुब इंपोर्टन बनी जाए छे जाले कुलपन बासा जेशे एट शीडूल बा मुगवामा आवे अंदर तर गणे बधी बासा नों प्रयत न थाई जो छे अंदर इंक्लोड गरवानों गणे बधी मांग उठी रही छे वधी आगर नेक्षे 350A आर्टेकल 350A एउग कहे छे के शिक्षन मात्रू बासा माज हो जो जो ये प्रात्मिक स्थरे अगेन तो आजो आर्टेकल 350A ए 51 तरफ जैने अंदर स्टेट स्टेट एटलेके भारत देश जे छे हिंदी बासा नों प्रचार कर से ते हुँ मैंचन करवामा आवियो छे नेक्स शे NEP आपड़े दिशेंट लियाना पर एक वीडियो अप्लोड करियो तो नेशनल एज्जुकेशन पॉलिसी तैयार करवामा आई छे इस्तोरोना पूर्व अध्यक्स डॉक्टर कस्तुरी रंगन द्वारा अब नेशनल एज्जुकेशन पॉलिसी जेछा आपड़े ओल्मोस्ट डिस्कास करियाती तैनी अंदर एक अगत तैनी उस्तोरोन करवामा आवियती त्री लेंग्वेज फॉर्मिला लास्ट एर ज़ारे डराप्त रिलिस थेयोतो गर्स बेजरर उपडिसमा त्यारे टमिललाडू के रल करना अट ज्य साउथ इंडियाना अमुक स्टेट शे तेना ध्यक्वारा खुबश वीरोत करवामा आवियोतु विरोध करवा मा आवे तो त्यारे जे प्लैक लोगोना हाथ माता तेनी दर यहुँ लखवा मात्यु बैनर नी अंदर के सेंटर गवर्मेंट जेछे ए हिंदी नुँ इंपोजीशन करी रेए छे एडले के हिंदी जेछे जबड जस्ती ए लोगों जोडे इंपोज कराई कई त्राण बासा तो सौधी पेला जेते व्यक्ती विस्तार नी मात्रु बासा बीजी अशे हिंदी अने इंगलिस तो आ त्राण बासानों उप्योग करवानों छे जे हिंदी अने इंगलिस जेछे एने 2332 करी सकाई उपन नीचे प्रथम जेछे मात्रु बासा रेशे तो आ फोर्मिलार तयार गरवा मा आवे तो 1968 मा कोठारी कमिशन द्वारा आवपरा नेशनल एजुकेशन पॉलिशी मा अपना फोर्मिलार डिकमेंट करवा मा आवे छे अने आपने ख्याल चे वर्ट्स 2020 मा एटलेके रिसेंटली च एनी पी ने हवे मंजूर करी द्या मा आवे छे एनु कारण एच छे के तेनी पन दरेक मिनिश्टर जेचे आटिकल 351 ने प्रमोट करे छे इलेके हिंदी ने राष्ट्र बासा तरीके प्रमोशन करवानों प्रहास करवा मा आवी जो छे हवे आनु एक सर्व सिष्ट उधारन जेचे आटिकल मा इडियन एक्स्प्रेस न आटिकल ने अंदर आप्पामा आवे छे आपड़े लास्ट विक डिसकस कर्यों तू नमत बसाई सू छे तो सर्व सिख्षा अप्यान अंतर गत केरल नी अंदर जेचे खणा बदा प्रहासो थेलिया छे केरल नों लिट्रसी रेट जेचे ये भारत मा सवती हाइस छे तो नमत बसाई जेचे सू अतू एक कार्यक्रम अतो आपड़े लास्ट विक डिसकस कर्यों तो किरल द्वारा सरू करों मा आवे तो मैं गिद तू आप प्रश्ण एक बनी सके का कोना द्वारा सरू करों मा आवे तो तो जे आधी जन जातीचे ट्राइबल लोको जेचे जंगल मा वस्ता तेमना माट एक कार्यक्रम नमत बसाई सरू करों मा आवे तो तेमने तेमने ज मात्रू बासा मा यूटूब चैनल द्वारा एक बेजिक सिक्षन आपपमा उसे बेजिक एजुगेशन त्याना बाढ़क मात्रू बासा मा शिक्षान अपपासे तो आएक एक एक्संपल देग्यू आगडवाद करिए तो इंडिजिनियस लेंग्वेच स्वधेसी बासाउनों वर्स जेशे बेजार उगणिसने जाहर करव मा वाई उसे कौना द्वारा यूएन जीए द्वारा अब यूएन जीए जी आपड़ याद राखवाने छे राष्ट्रिय हिंदी दीवस क्यारे उजवाए छे तो इटीस 14 अफ सप्टेंबर अने विश्व हिंदी दीवस इलेके वर्ल्ड हिंदी डे 10 जान्युएरी ना दीवसे अपजव करवामा आवे छे तो अल्मोस हवे 4 सप्टेंबर तो याद राखवानों छे जारे 12 सप्टेंबर न आर्टीकल आपटें डिसकस करता आशू त्यारे मों तुमने पूछीस के विश्व हिंदी दीवस जे छे क्यारे उजवामा आवे छे आव प्रांद अही थी अमुक अनुच्छे जे छे एपड़ पूछीस बस समने रिकॉल कर आवड़ों चोईए वधिया आगड़ नेक्स्ट एक मिलिटरी एक्सरसाइज छे नीज मा आवी छे लाइव फायर यूद अभ्यास अब जो आए यूद अभ्यास इंटरनेश्टन एक मिलिटरी एक्सरसाइज छे आपड़ा एक्जूकेश्टनल पॉंक्ट व व्यू थी इ अने टर्की वच्चे ताजे तर्माहवे यूजावानों छे वह जनरल इसू बनेशे टर्की जेशे ऑल्मोस कोई देश चोड़े हाल मा कॉपरेशन नथी करती है टर्की जेशे इनफेक्ट मिडल इस्ट माँ टेंशन नो कारण सुचे टर्की छे टर्की ग्रीस साइप्रस अने फ्रांस अब देशो वच्चे हाल मा टेंशन जे हुआ तावराण बनी यूँछे टेरिटोरियल विवाद छे एले के सरह दने सीमानों या विवाद चाली रही हो छे अत्यार सुदी टर्की ये कुईनी जोड़े यूद अप्यास कर्यों न थी हवा फर्स टाइम रस्य यूद अप्यास करू पड़ी रही हो छे टर्की द्वारा टर्की जेशे ए नाटो नो सब्ब्याशे न ए टी ओ नौर्थ एट्लांटिक ट्रिटी ओर्गिनाजेशन स्थापना वर्षे 1949 अब आनो अब ये थायो जारे कोल्ड वर चालो हो तू सित यूद चालो हो तू त्य एक छे अमेरिका अने एक छे रश्या रश्या ए समाई USSR तरीके ओडखातू हतू तो अमेरिका द्वारा जेशे एक ग्रूप बना मायू जेनू नाम चे एन ए टी ओ नौर्थ एट्लांटिक ट्रिटी ओर्गिनाजेशन अने जेटला पन अमेरिकाना सब्यों अता जेटला प इंडियानों पार्टिसीपेशन जीरो हतू परन्तु टर्की जेशे नेटोंनों सब्या छे लेके जो नेटोंनों सब्या होए तो यह वेक्ति जेशे ए रश्यानी विरुदमा उभूख थाईलू गणा से परन्तु तमे धिमे धिमे जो छो इंटरनेशल जीओ पॉलिटिक् रश्याने काउंटर गरवा माठे इनफेक्ट आ अंतर्ग तेवपण क्यामा वियोतू के अमेरिका अने नाटोंनी अंदर जेटला पर सब्या आवा छे तेना पर कोईपण प्रकार नों हमलो थासे तो अमेरिका साउथी पेला रिस्पॉंट कर से हालमा कुल्ट ट्वेंटी रश्या जोड़े खरीदी रही हो छे बट आपड़े कोईपण प्रोब्लेम नाथी काराण कि आपड़े नाटोंना सब्या नाथी भारत जे छे एन एम मां बहुं मोटो रोल प्ले करियो तो अब आ एक अगतिनी सस्ता छे एन एम बिजु नाम छे हवाना डिकलेरेशन तो नोन अलाइन्मेंट मुवमेंट जे उग्णेसो पंचावन मा इंडोनेशिया नो एक सेल से बांड़ूं निया थाई हती जे अंतर्गत 120 देशो ये भागली तो तो एन एम सुचे तो एन एम करीने एक संस्ता बनावावी जेमा आ विश्वना मोटा मोटा देशो जे अता है इले पोतानों स्टेंड क्लियर अतु किते कोईनी साइट छे नी अने पोते युद्नो भाग नथी बनवा मांगता तेना माट्टे एन एन ए एम नी रचना करों मोई नोन अलाइन मुवमेंट नी अने भारत जे जे छे फाइनली एन एम नो सभ्याव स्थापक सभ्याव दे ए एम जे छे एनु कोई बंदारन न थी एकले आ एक संस्ता जे छे एक इनो ऑपरेशनल संस्ता कई सक्ये छिए उने 85 दी 1979 मा एक और बता देशों मड़े छे नहीं बिजु नाम बदलीने करे छे हावाना डिकलेरेशन बात करी आपड़े लाइव फायर युद वीशे एग्जाम पॉंट अाम पॉंट आव युथी इंपोर्टन न थी परन्तु एक्जाम पॉंट आप फियू थी इंपोर्टन जे केड़ेशन माही थी हाती यहां स्क्रीन सामय में यहां एड़ करी लीठी शिटम में जोई सखोंछों च्वह जो G20 मां Vers 2020 मांते नी अध्यक्सता जेशे ये साउधी अरब प्रथमवार करी छे तो ज़ीक्ति कोई पैं गल्प कंट्री जेशे G20 नी अध्यक्सता नग करी है तो साउधी अरबिया जेशे सवप्रथमवार इलेके UAE द्वारा सवप्रथमवार अध्यक्सता करवा मा आवी छे आउपरांद वर्स 2021 नी बात करिये तो वर्स 2021 नी मीटिंग नी अत्यक्सा कर से इटली औने एना थी पण वदार इंपोर्टन क्वेस्चन बनी रहे से आपड़ा माटे वर्स 2022 जे आजा दिना पंचो तेर वर्स पूर्ण थाई जासे इलेके 17 एनियर से आवरूती त ते योजासे भारत मां दिल्ली खाते इवन तमने जो ख्यालो है तो आवर्स ना बजेट नी अंदर गवर्मेंट ओप इंडिया द्वारा अलगती 100 करोण नी जुगवाई करवा मावी छे 2022 नी जीट ट्वेंटी सम्मीट माटे लेके 100 करोण ना खर्ष नी जुगवाई जे ती बे अलग-अलग वस्तु होनी बंदे भारत मिशन अने एर बबल नी तो बंदे नी चड़चा आपड़े करी लिए तो बंदे भारत मिशन जेशे तेनों मुख्य उद्देश चे विदेश मां फसायला बाड़ती हो जेशे तिमने परत लावाना हता तो अल्मोस्ष आ मि जेश जाब मारी पाधा बाबरती हो जेशे तेमने जड मार की पाठालसालावां मा आवता ता आने बे ज़हाद नों उप्यक्ज थेओ तो कतू इस जलस्व अने एस मगर तो बे जहाँ जता इस जलस्व और आई एनेस मगर अने लास्ट नहीं फैक्ट आप माम आओ छे G20 नू वड़ू मथक जे हाल मा कोई पड़ छे नहीं एलेक एन्यूली आनी मीटिंग थाए छे जेते देश अध्यक्सा करे छे परंदु आनू कोई वड़ू मथक छे नहीं आनी बेला आपड़े आसिया नी चर्चा करिये थी तो आपड़े इंटरनेस्टनल ओर्गेनाइजेशन नोग पार्ट थाई यो आपड़ो G20 आर्टिकल पबलिस्ट हो तो इंडियान एक्स्प्रेस मा